तो हेलो दोस्तों, आज के इस वीडियो में मैं आपको Monitor के बारे में बताऊंगा। आपको पता है कि मैंने बहुत सारे इनपुट डिवाइस के बारे में आपको बताया था, जैसे हो गया आपका एम आई सी आर हो गया, उसके बाद ओ एम आर हो गया आपका, उसके बाद मैंने आपको कीबोर्ड्स के बारे में बताया, माउस के बारे में बताया। ये सारे क्या थे? इनपुट डिवाइस थे। इनपुट डिवाइस का मतलब क्या होता है, एक इंसान या फिर एक ह्यूमन कोई अगर डिज़ायर्ड रिजल्ट को कंप्यूटर में शो करना चाहता है, जो वो चाहता है, फॉर एग्जांपल अगर आप कंप्यूटर के स्क्रीन पे कुछ लिखना चाहते हो, ठीक है, तो आप उस कंडीशन में क्या करोगे, आप उस टाइम पर आप कीबोर्ड का यूज़ करोगे और उसके बाद टाइपिंग करोगे। तो यहाँ पर मैंने आपको क्या बताया था कि वो क्या है, एक तरीके का इनपुट डिवाइस, आप कंप्यूटर के अंदर इनपुट कुछ देते हो, ठीक है। और यहाँ पर है, अब हम लोग जो स्टार्ट करने वाले हैं वो क्या होगा आपका, वो होगा आपका आउटपुट डिवाइस। अब आउटपुट डिवाइस बेसिकली क्या होता है, मैंने अपने फर्स्ट वाले वीडियो में बताया था, जो मैंने कंप्यूटर का लेक्चर जब स्टार्ट मैंने किया था तो मैंने फर्स्ट वाले वीडियोस में बताया था आपको कि आखिर आउटपुट डिवाइस क्या होता है, ठीक है। आउटपुट डिवाइस का सिंपल मतलब ये होता है, कंप्यूटर जो आपको रिजल्ट प्रोवाइड करती है उसको हम लोग क्या कहते हैं, आउटपुट डिवाइसेस कहते हैं। मैंने सारा डेफिनेशन बताया था, आप पहले वाले वीडियोस में जाकर देख लो, ठीक है। तो आज जो हम लोग स्टार्ट करने वाले वो Monitor से स्टार्ट करेंगे। इसके लगभग एक से दो वीडियोस आएंगे आउटपुट डिवाइस के, और उसमें मैंने मैं आपको बताऊंगा, जैसे Monitor के बारे में बताऊंगा, मैं आपको प्रिंटर के बारे में बताऊंगा। प्रिंटर इंपॉर्टेंट है, उसके कुछ टाइप्स होते हैं, जैसे हो गया आपका इम्पैक्ट प्रिंटर क्या होते हैं, नॉन इम्पैक्ट प्रिंटर क्या होते हैं, उसके अंदर भी फिर कैटे-, फर्दर कैटेगराइजेशन होता है, वो मैं आपको सारा कुछ बताऊंगा ही। तो वैसे आप यहाँ पर देखो कि Monitor क्या होता है। Monitor मैं फर्स्ट वीडियो से बताता आ रहा हूँ, जिस डिस्प्ले पे आप कुछ देखना चाहते हो, ठीक है, जिस डिस्प्ले पे आप कुछ देखते हो वो क्या है, एक तरीके का Monitor है। अब वो कैसे, क्यों उसे आउटपुट डिवाइस किया कहा गया, मैं आपको बताता हूँ। फॉर एग्जांपल आपके पास कीबोर्ड है, ठीक है, आपके पास कीबोर्ड है, अब कीबोर्ड से आप क्या कर रहे हो, कुछ भी चीज़ टाइप कर रहे हो, ठीक। अब Monitor क्या करेगा, आपको वो चीज़ प्रोवाइड करेगा। आपने कीबोर्ड से कमांड किया, लेकिन अब वो क्या, कंप्यूटर क्या कर रहा है, आपको डिस्प्ले के थ्रू आपको ये बता रहा है कि हाँ भैया आपने ये लिखा है, हम आपको ये चीज़ शो कर रहे हैं। तो इसका मतलब क्या हो गया, वो क्या है, वो हमें आउटपुट दे रहा है। हम क्या किए, अपने तरफ से उसको इनपुट दिए, लेकिन अब कंप्यूटर अपने Monitor के थ्रू क्या कर रहा है, वो हमें कुछ आउटपुट दे रहा है, ठीक है। तो इसीलिए Monitor को क्या कहा गया है, आउटपुट डिवाइस कहा गया है, ठीक है। यहाँ तक आपको समझ में आ गया होगा।
देखो display all work done and images on its screen. जो भी वर्क आप करना चाहते हो, जो भी इमेज फोटो वगैरह देखना चाहते हो, जो आपका डिजायर्ड चीज़ है, तो वो आपको क्या होगा, उस Monitor के ऊपर दिख जाएगा, ठीक है। अब देखो after processing the input the result is shown on the monitor. मैंने आपको जस्ट बताया, हम कुछ इनपुट प्रोवाइड करते हैं तो उसके बाद हमें, अ, फर्दर हमें क्या, अ, हमें बैक मिलता है, क्या हमारा आउटपुट मिलता है। तो वही है, इनपुट आप डालोगे तो आउटपुट आपको मिलेगा, ठीक है। इसीलिए कहा जाता है ना, आपको शायद पता होगा या फिर आप, आप जानते भी होंगे कि देखो भाई, अगर पढ़ाई करोगे तभी आपको कुछ रिजल्ट मिलेगा। फॉर एग्जाम्पल कोई बच्चा ऐसा है, वो बोलेगा कि नहीं मैं तो पढ़ूँगा नहीं, मैं अपने भाग्य पे चल जी रहा हूँ, मेरा, मेरा लक काफ़ी अच्छा है, मेरा एग्जामिनेशन में हो जाएगा। ऐसे 99% बच्चों का ऐसा नहीं होता, वन इक्का दुक्का दो बच्चे मिल जाएँगे आपको, तो वो भाग्य पे जीते और उनका हो भी जाता है, ठीक है। लेकिन अगर आप पढ़ोगे ही नहीं तो आपका रिजल्ट फिर कैसे होगा? तो क्या पढ़ना क्या है, आपका एक इनपुट है, रिजल्ट क्या है, एक आपका आउटपुट है। तो यही डिफरेंस है दोनों, क्या चीज़ में, इनपुट डिवाइस में और आउटपुट डिवाइस में, ठीक है। चलो अब देखो, Monitor भी ना बहुत तरीके के होते हैं, ज्ञानबाजी करने की ज़रूरत नहीं है, बस आपको ये याद रख, रखना है कि आखिर Monitor क्या है, कैसे क्या होते हैं और उसके टाइप्स कितने होते हैं। कभी-कभी ये एमसीक्यू में पूछ लेगा कि what are the different types of monitor, कितने निम्नलिखित में से कौन-कौन प्रकार आपके Monitor के होते हैं। तो वहाँ पर आपको तीन चार एग्जाम्पल दे दिया जाएगा, जैसे कि आपका Monitor के टाइप्स आप देख सकते हो, cathode ray tube, C R T monitor जिसको आपका कहते हो, उसके बाद liquid crystal display, L C D monitor, जो एलसीडी हमारे घर में टीवी चलती है, तो उसके बाद light emitted diode, LED monitors, LED monitors होते हैं। तो ये बेसिकली तीन तरीके का आपका Monitor होते हैं। बस आप उसका एक बार देख लो कि Monitor क्या होते हैं, इसके टाइप्स क्या हैं, बस इतना, इसके अलावा आपको कुछ नहीं जानना है। लेकिन हाँ, अब जो मैं आपको बताने वाला हूँ प्रिंटर, इसके बारे में एक एक चीज़ डिटेल में जानेंगे। क्यों? क्योंकि इससे क्वेश्चन आता है, ठीक है। प्रिंटर से क्वेश्चन आपके एग्जामिनेशन में आता है, so you have to care of these things, ठीक है, आपको केयर करना है इसका। तो मैंने ब-, क्या बताया, मैं आपको प्रिंटर के बारे में अभी आगे, आगे वाली स्लाइड में बताऊंगा। वैसे आप देख लो प्रिंटर क्या होता है। प्रिंटर मैंने फर्स्ट और सेकंड वाले वीडियो में बताया था। देखो प्रिंटर बेसिकली क्या है, फॉर एग्जांपल अगर आप ssccglc या फिर कोई भी एमटीएस कोई भी फॉर्म भरते हो या यूपीएससी, पीएफओ कोई भी फॉर्म आप भर रहे हो, आपने क्या किया, इधर से कुछ कमांड दिया, अब आउटपुट क्या होगा आपका, एक्नॉलेजमेंट पेपर। एक्नॉलेजमेंट पेपर यानी एप्लीकेशन फॉर्म, जो आपको एक कागज़ सा मिलता है ना, जिसमें आपके, आपका नेम होता है, फादर्स नेम, आपका रजिस्ट्रेशन नंबर, तो वो हमें कहाँ से प्रिंट, प्रिंट करते हैं ना, तो वही कौन प्रिंट वो करके देता है, वो हमारा प्रिंटर ही प्रिंट करके देता है, ठीक है। अब देखो प्रिंटर को बेसिकली दो पार्ट्स में डिवाइड किया गया है। एक आपका हो गया इम्पैक्ट प्रिंटर आई रिपीट, प्रिंटर्स जो है वो दो तरीके के कैटेगराइजेशन के अंदर आते हैं। फर्दर इसमें और भी एग्जाम्पल्स आएंगे, मैं आपको बताऊंगा। प्रिंटर के बेसिकली दो टाइप्स है, एक हो गया आपका इम्पैक्ट प्रिंटर, दूसरा हो गया क्या, कौन सा, नॉन इम्पैक्ट प्रिंटर। ठीक है, तो यहाँ पर आप देख सकते हो, एक हो गया कौन सा आपका इम्पैक्ट प्रिंटर, एक आपका कौन सा हो गया नॉन इम्पैक्ट प्रिंटर। तो आपको मैंने यहाँ पर बता दिया है आउटपुट डिवाइस और इनपुट डिवाइस और आउटपुट डिवाइस में डिफरेंस क्या है। उसके बाद मैंने आपको Monitor के बारे में बताया कि क्या होता है। उसके बाद कितने टाइप्स के Monitor है, आप एक बार ओवरव्यू देख लो। मैंने प्रिंटर के बारे में आपको बताया कि आखिर प्रिंटर क्या होते हैं, कितने टाइप्स के प्रिंटर होते हैं। जो ब्रॉड क्लासिफिकेशन प्रिंटर का बोलो तो वो दो है, एक हो गया इम्पैक्ट और दूसरा हो गया नॉन इम्पैक्ट प्रिंटर। आप इसको फटाफट एक काम करो, नोट डाउन कर लो, फिर मैं आपको नेक्स्ट वाली, आ, नेक्स्ट वाली स्लाइड में बताऊंगा कि आखिर ये बेसिकली, आ, प्रिंटर दो टाइप्स के हैं कि ये क्या हैं, मैं आपको बताऊंगा। ठीक है, चलो।